उम्मीदों की कश्ती को डुबोया नहीं करते, मंजिल दूर हो तो थक कर रोया नहीं करते। रखते हैं दिल में उम्मीद कुछ पाने की, वो लोग ज़िंदगी में कुछ खोया नहीं करते। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है अठारह सितंबर और देखेंगे आज के सारे current affairs जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो पूरा वीडियो आप बहुत ध्यान से देखिएगा, लास्ट में क्वेश्चन पूछूंगा उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। दोस्तों इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लो, वहाँ पे आपको वीकली, मंथली और Daily current affairs के साथ साथ बहुत सारे रेलवे SSC के नोट्स भी प्रोवाइड करता हूँ, तो लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy का लर्निंग है प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूं दोस्तों, तो उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे आप मेरे द्वारा बनाए गए वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें दोस्तों, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में पाँच बजे current affairs वीडियो मिलती रहे। और वीडियो पसंद आया करे दोस्तों प्लीज़ लाइक जरूर किया करें, उत्साह बढ़ाने के लिए आपका ये सपोर्ट बहुत ज़रूरी रहता है ऐसी डेली वीडियोस के लिए। और साथ ही इस वीडियो को प्लीज़ शेयर जरूर कर दें अपने सभी दोस्तों के साथ। चलिए पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों, इंडेक्स से रिलेटेड है, अक्सर ये एग्जाम में पूछा जाता है, तो आगामी एग्जाम से जरूर पूछा जाएगा, वीडियो लास्ट तक देखिए। मानव विकास सूचकांक दो हज़ार अठारह में भारत को कौन सा स्थान मिला है, भारत की रैंकिंग क्या है? इसका करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन बी एक सौ तीसवां स्थान है भारत का। आपको बता दें कि मानव विकास सूचकांक यानी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के मामले में इस बार भारत की रैंकिंग में एक पायदान का सुधार हुआ है। ठीक है दोस्तों, आपको बता दें कि भारत अब एक सौ नवासी देशों के बीच में एक सौ तीसवें नंबर पर आ गया, ठीक है, वन थर्टी। तो बहुत इंपॉर्टेंट। इसमें आपको बता दूं दोस्तों कि इस सूची में, इस इंडेक्स में बांग्लादेश वन थर्टी सिक्स और पाकिस्तान एक सौ पचासवें नंबर पर, ठीक है, बांग्लादेश है वन थर्टी सिक्स और पाकिस्तान की बात करें तो वन फिफ्टी सिक्स पर है, ठीक है, वो सॉरी वन फिफ्टी पर है पाकिस्तान, और इंडिया का रैंकिंग वन थर्टी। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे थोड़ा सा दोस्तों ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के बारे में जान लेते हैं, आखिर ये है क्या। तो एक सूचकांक है दोस्तों जिसमें कि आपको बता दें इसका उपयोग मानव विकास के आधार पर आंकने के लिए किया जाता है। और इस सूचकांक में दोस्तों इस बात का जो है तो पता लग चलता है कि कोई देश कितना विकसित है या विकासशील है, ठीक है। इसमें आपको बता दें जीवन प्रत्याशा, शिक्षा और प्रतिव्यक्ति संकेतों को जो है तो इसमें समग्र आंकड़ा दिया जाता है, ठीक है। और इसमें क्या क्या रहता है, जीवन प्रत्याशा, शिक्षा, प्रतिव्यक्ति, आय संकेतकों को जो है तो समग्र आंकड़ा इसमें रहता है। आपको बता दें जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है दोस्तों, मानव विकास सूचकांक, इसको विकसित किसने किया था, इसका विकास किसने किया था, तो एक पाकिस्तानी अर्थशास्त्री इकोनॉमिस्ट हैं महबूब उल हक, ठीक है, महबूब उल हक जो है तो इसका विकास किया था इन्होंने, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि इसे संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा जो है प्रकाशित किया जाता है। किसके द्वारा? संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स दो हज़ार अठारह में भारत को कौन सा रैंक मिला है, कौन सा स्थान मिला है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी एक सौ तीसवां स्थान। बांग्लादेश को इसमें मिला है एक सौ छत्तीसवां और पाकिस्तान एक सौ पचासवें स्थान पर है, ठीक है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीडियो लास्ट तक जरूर देखा करें दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं सभी एग्जाम के लिए। दोस्तों एल बुक पब्लिशर द्वारा ग्रुप डी एग्जाम के रिवीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट बुक जो तो रेडी की गई, तैयार की गई है।
तो वो लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, उस लिंक पर आप क्लिक करके परचेज कर सकते हैं, मात्र तीस रुपये की बुक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। बानवा अखिल भारतीय MCC Murugappa gold cup tournament किसने जीता है? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A Indian Oil Corporation, ठीक है, option A Indian Oil Corporation. आपको बता दें कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने फाइनल में भारतीय रेलवे को फोर जीरो से हराकर बानवा अखिल भारतीय MCC Murugappa gold cup tournament जीत लिया है, ठीक है, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने रेलवे को हराकर। आपको बता दें कि मुरुगप्पा गोल्ड कप भारत की प्रमुख हॉकी लीगों में से एक है और यह खेल कुछ शीर्ष टीमों और प्रतिभा का घर रहा है। आपको बता दें कि मुरुगप्पा समूह के जो पूर्व अध्यक्ष हैं एम ए अलागप्पन फाइनल में मुख्य अतिथि थे, ठीक है, फाइनल मुख्य अतिथि कौन थे? मुरुगप्पा समूह के पूर्व अध्यक्ष एम ए अलागप्पन, ठीक है। तो बानवा अखिल भारतीय MCC Murugappa gold cup tournament किसने जीत लिया है? इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने। अब यहाँ पे इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की बात हो रही है तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो पूछा जाता है एग्जाम में आपको बता देते हैं। तो आईओसी जो है दोस्तों ये भारत सरकार की सबसे बड़ी एकीकृत तेल शोधन विपणन करने वाली सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी है। इसकी स्थापना हुई थी 1959 में। कब हुई थी स्थापना? 1959 में। हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? इसका मुख्यालय दोस्तों आईओसी का वो है न्यू दिल्ली में, ठीक है, नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है। बात करें आईओसी के वर्तमान चेयरमैन कौन है, तो आईओसी के जो वर्तमान चेयरमैन इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के वो है संजीव सिंह। कौन है? संजीव सिंह। तो बानवा अखिल भारतीय MCC Murugappa gold cup tournament किसने जीत लिया है? रेलवे को हराकर किसने जीत लिया है? इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने, ठीक है। तो ये आपको फैक्ट याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, प्रतिवर्ष ओजोन संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों प्रतिवर्ष ओजोन संरक्षण दिवस मनाया जाता है 16 सितंबर को। कब? 16 सितंबर को प्रतिवर्ष मनाया जाता है। आपको बता दें 16 सितंबर को संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा ओजोन परत के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में नामित किया गया है। आपको बता दें कि ओजोन डे 2018 के लिए विषय क्या है? Keep cool and carry on Montreal protocol. क्या है विषय इसका? Keep cool and carry on Montreal protocol. आपको बता दें कि यह दिन 16 सितंबर को ओजोन परत को खराब करने वाले पदार्थों पर मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर करने की तारीख का जश्न मनाया जाता है, ठीक है। तो प्रतिवर्ष ओजोन संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? 16 सितंबर को। यहाँ पे अगर बात करें 27 सितंबर की दोस्तों, तो प्रतिवर्ष सत्ताईस ट्वेंटी सेवन सितंबर को क्या मनाया जाता है? विश्व पर्यटन दिवस, विश्व पर्यटन दिवस, ठीक है। और बात करें अगर 2 अप्रैल की दोस्तों, तो प्रतिवर्ष 2 अप्रैल को दोस्तों क्या मनाया जाता है? विश्व जागरूकता दिवस, ठीक है, विश्व जागरूकता दिवस। वहीं बात करें अगर 7 अप्रैल की, तो प्रतिवर्ष 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है, ठीक है, विश्व स्वास्थ्य दिवस। तो ये आपको दिवस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं अक्सर। अभी रेलवे जो ग्रुप डी, ग्रुप डी के एग्जाम चला है दोस्तों, उसमें दिवस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ देख लेते हैं। हाल ही में मुताज मौसा अब्दुल्ला किस देश के नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं?
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये ऑप्शन सी सूडान के, ठीक है। आपको बता दें कि मोताज मूसा अब्दुल्ला सूडान के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं। और आपको बता दें खार्तूम में राष्ट्रपति महल में एक 21 सदस्यीय मंत्रिमंडल ने शपथ ली है। और जो मूसा है अब्दुल्ला देश की मंदी अर्थव्यवस्था को पुनर्जीवित करने के लिए वित्त पोर्टफोलियो भी आयोजित कर रहे हैं। इसके अलावा सूडान एक विकट विदेशी मुद्रा की कमी आई और कई महीनों के लिए 65 परसेंट सुपर मुद्रास्फीति के साथ घिरा हुआ है। अगर यहाँ पे बात करें दोस्तों सूडान के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है, तो वो है उमर अल बशीर। सूडान के जो वर्तमान प्रेसिडेंट कौन है? उमर अल बशीर वर्तमान प्रेसिडेंट है। और सूडान की कैपिटल क्या है? खार्तूम, ठीक है। सूडान की राजधानी खार्तूम और यहाँ की जो करेंसी वो है सूडानी पाउंड, ठीक है। तो हाल ही में मुताज मौसा अब्दुल्ला के इस देश के नए प्रधानमंत्री चुन लिए गए हैं, ये सूडान के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देख लेते हैं। अहमद कोमार टूर्नामेंट में भारतीय मुक्केबाज ने कितने पदक जीते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी तीन, ठीक है, तीन गोल्ड मेडल। आपको बता दें तुर्की के इस्तांबुल में अहमद कॉमर्ट टूर्नामेंट में सिमरनजीत कौर 65 किलो सॉरी 64 किलोग्राम और मोनिका ने 48 किलोग्राम और भाग्यवती कचारी ने इक्यासी किलोग्राम में स्वर्ण पदक जीते हैं, ठीक है, गोल्ड मेडल जीते हैं। किस किस ने? सिमरनजीत कौर ने 64 किलोग्राम और मोनिका 48 किलोग्राम और भाग्यवती कचारी जो है 81 किलोग्राम में इन्होंने गोल्ड मेडल। इसी के साथ भारतीय मुक्केबाजों ने इस टूर्नामेंट में सातवां स्थान प्राप्त किया है। आपको बता दें पूर्व राष्ट्रीय पदक विजेता सिमरनजीत ने गोल्ड मेडल जीतने के लिए तुर्की की सेमा कैल्सिकन को हराया। किसको हराया? सेमा कैल्सिकन को हराया है। भाग्यवती को most scientific boxer of the tournament घोषित किया गया, ठीक है। भाग्यवती कचारी को जो है तो most scientific boxer of the tournament घोषित किया गया है। अगर दोस्तों यहाँ पे बात करें तुर्की की तो कैपिटल है अंकारा और करेंसी यहाँ की तुर्की लीरा और यहाँ के राष्ट्रपति हैं रिस्प टेइप एर्डोगन, ठीक है, रिस्प टेइप एर्डोगन। तो अहमद कोमार टूर्नामेंट भारतीय मुक्केबाजों ने कितने पदक जीते हैं? इसमें तीन गोल्ड मेडल जीते हैं और कहाँ पे हुआ? तुर्की के इस्तांबुल में हुआ है, ठीक है। तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना। क्वेश्चन नंबर सिक्स है दोस्तों, पंद्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस दो हज़ार उन्नीस में नई वेबसाइट का उद्घाटन किसने किया है? तो ये किया है सुषमा स्वराज और योगी आदित्यनाथ ने। आपको बता दें कि विदेशी मामलों की मरती मंत्री जो है सुषमा स्वराज और उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ के साथ पंद्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस 2019 के लिए W W W dot P B D India dot G O V dot in के लिए वेबसाइट का उद्घाटन किया है और इस द्विवार्षिक समारोह के लिए भागीदारी के लिए ऑनलाइन पंजीकरण शुरू हो गया है, ठीक है। वेबसाइट का क्या नाम है? W W W dot P B D India dot G O V dot in, ठीक है। चलिए यहाँ पे दोस्तों बता दें आपको 2018 जो प्रवासी भारतीय दिवस 2019 के जो मुख्य अतिथि होंगे वो मॉरिशस के प्रधानमंत्री प्रवीण कुमार जगन्नाथ होंगे, ठीक है। 2019 जो अब ये कहाँ पे होगा 2019 का प्रवासी भारतीय दिवस? तो ये होगा दोस्तों यूपी के बनारस में, ठीक है, बनारस वाराणसी में होगा। ये इक्कीस से जनवरी से तेईस, इक्कीस से तेईस जनवरी 2019 तक जो तो यूपी के वाराणसी में आयोजित किया जाएगा, ठीक है। पंद्रहवां प्रवासी भारतीय सम्मेलन 2019 यूपी के बनारस में।
तो पंद्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस दो हज़ार उन्नीस की नई वेबसाइट का उद्घाटन किसने किया है? सुषमा स्वराज, योगी आदित्यनाथ जी ने, ठीक है। वेबसाइट क्या है? W W W dot Pravasi Bharati India dot G O V dot in यानी P B D India dot G O V dot in. चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने मानव तस्करी का मुकाबला करने के लिए स्वयं सिद्ध योजना शुरू की है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, पश्चिम बंगाल ने। किसने? पश्चिम बंगाल ने। आपको बता दें दोस्तों कि मानव तस्करी से निपटने के प्रयास में पश्चिम बंगाल गवर्नमेंट ने राज्य के विभिन्न जिलों में एक योजना, स्वयं सिद्ध योजना शुरू की है। अब ये स्वयं सिद्ध का फुल फॉर्म क्या है? स्वयं सिद्ध का फुल सॉरी, स्वयं सिद्ध का मतलब क्या है? आत्मनिर्भरता। ठीक है, स्वयं सिद्ध का मतलब आत्मनिर्भरता है। पश्चिम बंगाल पुलिस द्वारा ये निष्पादित किया जाएगा। ठीक है, आप इसके अलावा आपको बता दें कि इस योजना का उद्देश्य है युवा लड़कों और लड़कियों को सूचित विकल्प बनाने के लिए सशक्त बनाना, ताकि वो तस्करी और बाल विवाह की चपेट में कम आएँ। इसके अलावा आपको बता दें कि एनसीआरबी के आंकड़ों के अनुसार पश्चिम बंगाल में राज्यों के बीच तस्करी में सबसे अधिक मामले दर्ज किए गए हैं। पश्चिम बंगाल की वर्तमान मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी, राज्यपाल हैं केसरीनाथ त्रिपाठी। ठीक है, गवर्नर है राज्य केसरीनाथ त्रिपाठी। तो हाल ही में किस राज्य सरकार ने मानव तस्करी मुकाबला करने के लिए स्वयं सिद्ध योजना शुरू की है? ये शुरू की है पश्चिम बंगाल ने। इसका मतलब क्या है, इसका अर्थ क्या है? आत्मनिर्भरता। ठीक है, और इसलिए इसका उद्देश्य युवा लड़कों और लड़कियों को सूचित विकल्प बनाने के लिए सशक्त बनाना, ताकि वो तस्करी और बाल विवाह की चपेट में काम आए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर एट्थ। हाल ही में किस बैंक ने हिंदी कार्यान्वयन पुरस्कार जीता है? करेक्ट आंसर है option A, Punjab National Bank ने। ठीक, किसने? पंजाब नेशनल बैंक ने। आपको बता दें दोस्तों कि पीएनबी राज्य संचालित पंजाब नेशनल बैंक ने 2017-18 के लिए जो तो राजभाषा कार्यान्वयन में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए राजभाषा कीर्ति पुरस्कार जीता है और यह पुरस्कार हिंदी दिवस के अवसर पर दिया गया, यानी 15 सितंबर को प्रतिवर्ष हिंदी दिवस मनाया जाता है। और यह पुरस्कार जो उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने राष्ट्रीयकृत बैंकों और क्षेत्रीय वित्तीय संस्थानों और क्षेत्र श्रेणी के तहत पीएनबी के मुख्य कार्यकारी और प्रबंध निदेशक सुनील मेहता को प्रस्तुत किया है। ठीक है, किसको दिया है? सुनील मेहता को, जो पीएनबी के प्रबंध निदेशक एमडी है वर्तमान में। और इसका मुख्यालय तो पीएनबी का नई दिल्ली में। तो हाल ही में किस बैंक ने हिंदी कार्यान्वयन पुरस्कार जीता है? Punjab National Bank. Question number nine है, इन्फोसिस ने कितने करोड़ रुपए में फिनिश कंपनी फ्लूडो को अधिग्रहित किया है? इसका करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन है 545 करोड़ में। ठीक है, आपको बता दें इन्फोसिस ने सेल्स फोर्स के शीर्ष परामर्शदाता फिनिश कंपनी फ्लूडो को 65 मिलियन यूरो यानी लगभग 545 करोड़ रुपए में अधिग्रहित किया है और इन्फोसिस के सीईओ सलील परेख के तहत दूसरा अधिग्रहण है। ठीक है, आपको बता दें कि हाल ही में उसने US digital creative and consumer insight agency WongDoody को 75 मिलियन डॉलर में अधिग्रहित किया था और फ्लूडो का अधिग्रहण नॉर्डिक्स में इन्फोसिस को सबसे बड़ा सेल्स फोर्स परामर्श भागीदार बना देगा। इन्फोसिस की बात करें तो वर्तमान सीईओ इन्फोसिस के सलील परेख और हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेंथ है दोस्तों, सेल्स फोर्स संस्थापक ने टाइम मैगजीन का अधिग्रहण कितने मिलियन डॉलर में किया है? तो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी 190 मिलियन डॉलर में। ठीक है, आपको बता दें कि सेल्स फोर्स डॉट कॉम इनके संस्थापक जो हैं मार्क बेनिओफ और उनकी पत्नी लिन ने मेरेडिथ कॉरपोरेशन से 190 मिलियन डॉलर नकद में टाइम मैगजीन अधिकृत करने के लिए सहमति दी है। और इसी के साथ जेफ बेजोस सम्मानित प्रिंट प्रकाशकों ने खरीदने वाले तकनीकी अरबपतियों में शामिल हो गए हैं। ठीक है, और आपको बता दें दोस्तों कि इस कदम ने तेईस वर्षीय उद्यमी को एक नया कीर्तिमान देगा, जिसने सॉफ्टवेयर के एक ऑन डिमांड मॉडल को एक नई भूमिकाओं में ले जाने में मदद की है। यहाँ पे दोस्तों बात करें टाइम मैगजीन की स्थापना हुई थी 1923 में। ठीक है, कब स्थापित हुआ था? 1923 में। तो सेल्स फोर्स संस्थापकों ने टाइम मैगजीन का अधिग्रहण कितने मिलियन डॉलर में किया है? 190 मिलियन डॉलर में। आपको बता दें सेल्स फोर्स डॉट कॉम इंक के संस्थापक कौन है? मार्क बेनिओफ। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन है दोस्तों, एसबीआई ने किसे अपना नया सीएफओ के रूप में नियुक्त किया है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी प्रशांत कुमार को। आपको बता दें कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने घोषणा की है प्रशांत कुमार ने जो तो बैंक के मुख्य वित्तीय अधिकारी ने चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर के रूप में पदभार जो तो संभाल लिया है। और कुमार से पहले अंशुला कांत सीएफओ थे, जिन्हें एसबीआई के प्रबंध निदेशक के रूप में पदोन्नत किया गया है। और इस नियुक्ति से पहले कुमार को भारत के सबसे बड़े बैंक के उप प्रबंध निदेशक और कारपोरेट विकास अधिकारी के रूप में नामित किया गया था। बात करें एसबीआई के वर्तमान चेयरमैन है वो रजनीश कुमार, हेडक्वार्टर है इसका मुंबई में, स्थापना हुई थी एक जुलाई उन्नीस सौ पचपन को। तो एसबीआई ने किसे सीएफओ के रूप में नियुक्त किया है? प्रशांत कुमार को। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, भारत का पहला समर्पित डॉग पार्क कहाँ पर होगा? डॉग पार्क कहाँ पर होगा? तो इसको बता दोस्तों, इसका राइट आंसर ऑप्शन है हैदराबाद में। आपको बता दें कि भारत में पहली बार कुत्तों के मालिकों के पास एक समर्पित डॉग पार्क होगा और ये हैदराबाद में स्थापित होगा। यह वन पॉइंट थ्री एकड़ जो क्षेत्र में फैला हुआ है। ठीक है, तो ये थे दोस्तों आज के current affairs क्वेश्चन। अब देख लेते हैं कल का उत्तर। स्वच्छता ही सेवा आंदोलन किसने शुरुआत की? इसका करेक्ट आंसर था ऑप्शन सी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। लगभग सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या है। आज का क्वेश्चन है 2018 दक्षिण एशियाई फुटबॉल फेडरेशन कप किस देश ने जीता है? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है दोस्तों। प्लीज़ कमेंट सभी लोग करिएगा, साथ में डिटेल में लिखिएगा, जैसे मैं आपके सैफ के बारे में आपको पूरी जानकारी बताया था, पूरी जानकारी आप जरूर लिखिएगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।